आली जनाब पुतिफार को मुझसे कोई काम था?
पेशकार कसर जनाब हुनीफर काफ़ी अरसे से अलील हैं और कसर के बहुत से अमूर इल्तवा में पड़े हुए हैं। उनकी सेहतयाबी तक उमूर कसर की तमाम जिम्मेदारियां आप संभालेंगे। तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
मैं मैं मैं, मैं माजरत चाहता हूँ। माजरत।
जनाब हुनिफर की बीमारी से बाखबर हूँ, इनकी अयादत को भी गया था। आप परेशान न हों, उनकी सेहतयाबी तक हत्तुल मकदूर फ़राइज़ के अंजाम दही करूँगा।
परेशान नहीं हूँ, और मैं जानता हूँ कि तुम ये तमाम काम बआसानी संभाल सकते हो।
सिपास गुजार हूँ, ये आपका हुस्न नज़र है।
आज से होनीफर की जगह युज़ार से पेशकार का ओहदा संभालेंगे। यकीन नहीं आ रहा ना? खुद सुना है इन्हीं कानों से, खुद जनाब पोतीफार की जबान से। यकीन करो।
नहीं, वो सबों ने खुद सुना है। यकीन करो, होनीफर के कायम मकाम बने हैं।
यूज़ारसीफ से बेहतर और कौन होगा?
तुम लोग को मालूम है
क्या हुआ?
आज से होनीफर की जगह युज़ार से पेशकार का ओहदा संभालेंगे। अब देखना सारे मसले हल हो जाएंगे। युज़ार से आज से पेशकार हो गए हैं, कितनी खुशी की बात है। उनसे अच्छा तो कोई हो ही नहीं सकता।
खान सामा, खान सामा।
जी जनाब यूज़ारसीफ।
मैंने बताया था ना कि जनाब हुनिफर की तबीयत ठीक नहीं, उनके लिए कोई मुनासिब ग़िज़ा तैयार करवाएं।
तैयार है जनाब, बस अभी भिजवाता हूँ।
आप लोगों को कोई काम नहीं? यहाँ खड़े क्या कर रहे हैं?
कैसी तबीयत है इनकी जनाब सिनुहा?
मैं ने पहले भी बताया था कि इनका वक्त आखिर करीब है। मेरे पास इनका इलाज नहीं।
यानी कोई उम्मीद नहीं?
कुछ तो कीजिए जनाब सनूहा।
ये बहुत कमज़ोर हैं, इस बीमारी के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। इनकी पसलियों में खून के लोथड़े जमा हो गए हैं।
अरसा हुआ जो मैं कसर के उमूर से बेखबर हूँ। तुमसे बेहतर कोई इन उमूर को अंजाम नहीं दे सकता। हाँ हाँ
आप परेशान मत हों, बस आपको चाहिए आराम के साथ साथ जल्द ठीक होने की कोशिश करें।
हाँ, मैं उमूर कसर के लिए परेशान नहीं हूँ, परेशान हूँ अपने उम्र के रायगां जाने पर। जिंदगी का सफ़र ख़त्म, लेकिन दुरुस्त राह के इंतखाब को न पहुँच सका।
मेरा ख्याल है कि मैं आपका मतलब समझ रहा हूँ। अभी देर नहीं हुई, अब भी राह मुंतखब कर सकते हैं।
अच्छा, मुझे मुझे क्या करना चाहिए, मुझे बताओ यूज़ारसिफ।
क्या आपने अच्छी तरह सोच लिया है?
पिछले ग्यारह सालों से तुम्हारे खुदा के बारे में सोच रहा हूँ। जब से तुम्हें इस कसर में देखा है तब से बस बस बहुत सोच लिया। अब सिर्फ ये ये बताओ कि मुझे क्या करना चाहिए, बताओ मैं क्या करूं।
मुझे कुछ देर जनाब होनेफर के साथ तन्हा छोड़ दें।
आप जबकि ग्यारह सालों से खुदावंद यकता के बारे में गौर व फ़िक्र कर रहे हैं, बस यकता परस्त हैं। मुबारक हो।
मैंने मुद्दतों उस खुदा से तन्हाई में बातें की।
क्या आपको मालूम है कि खुदा के रसूलों पर भी ईमान रखना ज़रूरी है?
अगर मुझे उनके बारे में इल्म हो जाए तो यकीनन ईमान ले आऊँगा।
हज़रत आदम तमाम इंसानों के बाप और खुदा के सबसे पहले पैगंबर हैं, और यूसुफ इस वक्त उनमें से आखिरी है।
यूज़ारसीफ, क्या क्या कह रहे हो? यूसुफ तो तुम्हारा असली नाम है, यानी तुम पैगंबर हो। यूसुफ, अगर मुझे पता होता तो सालों पहले ही मैं तुम पर ईमान ले आता।
जनाब होने पर क्या कुफ्र व शिर्क के खुदाओं से और बेजान बुतों से इज़हार बेज़ारी करते हैं? मुबारक हो, यकता परस्तों के मजमे में खुश आमदीद। सालों पहले जनाब पुतिफार के हमरा आमून के पैरोकार की इबादत का शाहिद रहा हूँ और देखा कि वो लोग अपने हाथों से तराशीदा मसनूई बुतों को किस तरह मुक़द्दस गर्दानते हैं और अपनी ज़रूरियात को उनसे अर्ज़ किया करते थे। मैंने उसी ज़माने से खुदावंद से अहद किया कि कुफ्र व शिर्क और बुत परस्ती से मुबारज़ा करूँगा, और मुझे खुशी है कि जनाब होने पर मेरी इन काविशों के समरात में से एक हैं।
मैं भी मैं भी खुश हूँ से। क्या अब अगर दुनिया से चला जाऊं तो मेरा मकाम जहन्नम तो नहीं होगा ना?
यकीन रखें, यह खुदा का वादा है कि अगर कोई अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हे में भी शिर्क को तर्क करके खुदाए यकता पर ईमान ले आए तो उसका शुमार निजात याफ्ता में होगा।